हे गाइस, आ गया हूं और एक मजेदार वीडियो के साथ। बजट में अभी बहुत ज्यादा कंपटीशन है। हाल ही में मोटोरोला लॉन्च कर दिया है moto G fourteen four GB one twenty eight GB ten thousand rupees में लॉन्च किया है। बारह हजार में रेडमी एक फाइव जी फोन लॉन्च किया है redmi 12 5G, इसका भी four GB one twenty eight GB बारह हजार में मिलता है। आज इस वीडियो में क्लियर करके बताऊंगा दस हजार में moto G fourteen four G खरीदना चाहिए या दो हजार रुपीज एक्स्ट्रा डालकर बारह हजार में redmi 12 5G खरीदना चाहिए। दोनों ही फोन के एक एक चीजों के बारे में कंपेयर करके दिखाऊंगा, चाहे battery, camera, performance, design, display, हर एक डिपार्टमेंट में क्लियर करके बताऊंगा कौन सा फोन बेस्ट है, कौन सा फोन खरीदना चाहिए। दोनों ही फोन का लुक प्रीमियम लगता है। Redmi 12 5G में बैक साइड में ग्लास बैक दिया है, उसके वजह से थोड़ा सा प्रीमियम फील देता है। फ्लैट एजेस के साथ आता है, हाथ में पकड़ने में भी मजा आता है। लेकिन मेरे पास ब्लैक कलर है, शायद इसके वजह से बहुत ज्यादा हाथों का निशान आ रहा है। अगर आप ये फोन खरीदने वाले हो, टीपीयू केस लगा के रखा करो या अलग अलग कलर के पास देखिए। स्क्रैचेस इस फोन में नहीं आएगा ग्लास बैक के वजह से। Moto G14 में बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट है, यहाँ पे हाथों का निशान स्क्रैचेस वगैरह भर भर के आता है दोस्तों। इस फोन में out of box back case दिया है, वो लगा के रखा करो, वरना आपका फोन बहुत जल्दी जल्दी डैमेज हो जाएगा। मोटोरोला का फोन 178 ग्राम के आसपास है, बहुत ही लाइट वेट है। उसी जगह में रेडमी 200 ग्राम के ऊपर है, थोड़ा सा हेवी फोन रेडमी है और मोटो थोड़ा सा छोटा भी है। अगर आप कॉम्पैक्ट फोन चाहते हो, छोटा फोन चाहते हो, आपके लिए मोटो सही रहेगा। लेकिन आप थोड़ा सा बड़ा फोन लेना चाहते हो, ऑब्वियसली रेडमी आपके लिए बेस्ट रहेगा। दोनों ही फोन में नीचे की तरफ स्पीकर है, टाइप सी पोर्ट है और माइक्रोफोन दिया है। लेफ्ट साइड में दोनों ही फोन में सिम ट्रे है। रेडमी के फोन में हाइब्रिड सिम स्लॉट है और मोटो के फोन में डेडिकेटेड सिम स्लॉट है। ऊपर की तरफ दोनों ही फोन में 3.5 mm जैक का ऑप्शन है। रेडमी के फोन में आईआर ब्लास्टर मिलता है। राइट साइड में दोनों ही फोन में पावर बटन और वॉल्यूम अप डाउन बटन है और पावर बटन में दोनों ही फोन में फिंगरप्रिंट सेंसर है। एक चीज में मोटो बहुत ज्यादा आगे निकल जाता है, मोटो के फोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलता है और मोटो के फोन में ऊपर की तरफ लिखा भी है डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट है। तो ऑब्वियसली दोस्तों साउंड क्वालिटी में या स्पीकर में मोटो फास्ट है। दोनों ही फोन में फुल एचडी प्लस डिस्प्ले दिया है, लेकिन जो साइज है वो अलग अलग है। रेडमी के फोन में 6.79 इंच का डिस्प्ले है और मोटो के फोन में 6.5 इंच का डिस्प्ले है, थोड़ा सा छोटा डिस्प्ले है। अगर आप लोग ज्यादा मूवी वगैरह देखते हो, रेडमी का डिस्प्ले थोड़ा सा बड़ा है तो उसके वजह से व्यूइंग एक्सपीरियंस रेडमी के फोन में स्लाइटली बेटर मिलेगा। लेकिन रेडमी के फोन में एक प्लस पॉइंट है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। मोटो के फोन में कोई भी रिफ्रेश रेट नहीं है। दोनों ही फोन को मैं आउटडोर में यूज किया था, आउटडोर ब्राइटनेस दोनों ही फोन का एवरेज है, डिसेंट है। जब कड़ी धूप में यूज करोगे दोनों ही फोन थोड़ा सा स्ट्रगल करता है। रेडमी के फोन में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन है, मोटो के फोन में पंडा ग्लास का प्रोटेक्शन है। देखिए मुझे पता नहीं कि कौन सा ग्लास मजबूत है, आप टेम्पर ग्लास लगा के रखा करो। अब चलो परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं। रेडमी के फोन में first time Snapdragon 4 Gen 2 processor दिया है वो भी बजट में 5G processor है। उसी जगह में मोटो के फोन में मिलता है Unisoc Tiger T six one six chipset. ये थोड़ा सा बजट प्रोसेसर है, थोड़ा सा लो कैटेगरी का प्रोसेसर है। अंतुतु स्कोर में बहुत फास्ट है रेडमी। इवन मैंने गीक बेंचमार्क 6 को भी रन किया था, यहाँ पे भी बहुत अच्छा स्कोर निकाल के आया है रेडमी के फोन में। डे टू लाइफ यूजेस में दोनों ही फोन बेटर परफॉर्मेंस निकाल के देगा। नॉर्मल यूजेस में लैग, जिटर, फ्रेम ड्रॉप वगैरह आपको उतना ज्यादा महसूस ही नहीं होगा। दोनों ही फोन में मैंने बीजीएमआई इंस्टॉल करके बहुत टाइम तक प्ले किया हूँ। रेडमी के फोन में स्मूथ एंड अल्ट्रा सेटिंग में खेल पाओगे, जबकि मोटो के फोन में स्मूथ एंड हाई सेटिंग में खेल पाओगे। Gaming एक्सपीरियंस ऑब्वियसली रेडमी के फोन में आपको बेटर मिलेगा। मैंने 40 मिनट के आसपास रेडमी के फोन में बीजीएमआई प्ले किया था। एक्सपीरियंस मुझे ठीक ठाक ही मिला है। बजट में जिस तरीके से मिलना चाहिए उससे थोड़ा सा बेटर रेडमी के फोन में Gaming एक्सपीरियंस मिला है। मोटो के फोन में भी मैंने बीजीएमआई खेला था, लेकिन यहाँ पे उतना अच्छा एक्सपीरियंस आपको नहीं मिलेगा। बहुत ज्यादा लैग, जिटर, फ्रेम ड्रॉप का सामना करना पड़ेगा। ये नॉर्मल यूजेस के लिए है, Gaming के लिए बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप ऐसा फोन देख रहे हो नॉर्मल यूजेस के साथ साथ कभी कभार थोड़ा बहुत Gaming करना, ऑब्वियसली दोस्तों रेडमी आपको बेटर परफॉर्मेंस निकाल के देगा। रेडमी के फोन में कस्टम यूआई MIUI run करता है, जबकि मोटो के फोन में स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मिलता है। उसके वजह से जो बेटर यूजर एक्सपीरियंस ना वो मोटोरोला के फोन में मिलेगा। देखिए इसका जो यूआई है वो टोटली क्लीन है, कोई भी बेकार प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन वगैरह आपको मोटो के फोन में नहीं मिलेगा। क्लीन यूआई मिलेगा, यूजर एक्सपीरियंस बेटर मिलेगा। उसी जगह में अगर आप रेडमी के फोन यूज करोगे, यहाँ पे MIUI के वजह से बहुत सारे बेकार बेकार एप्लीकेशन प्री इंस्टॉल मिलता है। हालांकि अच्छी बात तो है कि वो सारे एप्लीकेशन को आप अनइंस्टॉल कर पाओगे, लेकिन मिलता तो है। और इस फोन में बहुत सारे ऐड का भी सामना करना पड़ेगा। तो ऑब्वियसली दोस्तों अगर आप एक क्लीन यूआई चाहते हो, बेस्ट यूजर एक्सपीरियंस चाहते हो, थोड़ा सा फ्लैगशिप एक्सपीरियंस दे बजट में, तो आप लोग मोटोरोला के पास देख सकते हो। उसी जगह में अगर आप लोगों को बहुत सारे फीचर्स एक ही फोन में चाहिए, हर एक फीचर्स, तो रेडमी आपके लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कस्टम यूआई है, फीचर्स बहुत ज्यादा है, एक क्लीन है, यूजर एक्सपीरियंस बेटर कराएगा। दोनों ही फोन में four GB one twenty eight GB variant है। मैं रैम मैनेजमेंट टेस्ट किया था, दोनों ही फोन का जो रैम मैनेजमेंट है वो एवरेज है। कुछ कुछ एप्लीकेशन रैम में रखता है और कुछ कुछ एप्लीकेशन को रीलोड करता है। दोनों ही फोन में 5000 थाउजेंड एमएएच का Battery है। नॉर्मल यूजेस में एक दिन आराम से निकाल के दे देगा, लेकिन आप हेवी यूज करोगे वही आपको सात आठ घंटे आराम से स्क्रीन ऑन टाइम देगा। देखिए डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से फोन को इस्तेमाल कर रहे हो। अगर आप कंटिन्यू बीजीएमआई खेल रहे हो वहां पे थोड़ा सा कम Battery लाइफ देगा, लेकिन उसी दौरान कंटिन्यू आप लोग मूवी वगैरह देख रहे हो यूट्यूब में, वहां पे थोड़ा सा ज्यादा Battery लाइफ देगा। डिपेंड करता है कि किस तरीके से आप लोग फोन को इस्तेमाल कर रहे हो। दोनों ही फोन का जो Battery बैकअप है वो काफी अच्छा है, काफी टाइम तक Battery बैकअप देता है। चार्जिंग के पास देखोगे रेडमी के फोन में ना आउट ऑफ बॉक्स 22.5 वाट का चार्जर है, लेकिन ये फोन सपोर्ट करता है 18 वाट को। फुल चार्ज करेगा दो ढाई घंटे के आसपास, जीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट का बात कर रहा हूँ। उसी जगह में मोटो के फोन में आउट ऑफ बॉक्स मिलता है जो चार्जर मिलता है 20 वाट का, लेकिन फोन सपोर्ट करता है 15 वाट को। तो अगर आप इसको फुल चार्ज करने जाओगे जीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट, यहाँ पे भी बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, ढाई घंटे के ऊपर। तो दोनों ही फोन का जो चार्जिंग टाइम है वो बहुत ज्यादा लगने वाला है, लेकिन Battery बैकअप बहुत अच्छा निकाल के देगा। अब चलो कैमरा की तरफ देखते हैं। दोनों ही फोन में बैक साइड की तरफ 50 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है और सेल्फी में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। दोनों ही फोन में मैंने बहुत सारे इमेजेस वगैरह क्लिक किया हूं। पहले ही बता देता हूं मोटो काफी अच्छा पिक्चर खींचता है। बहुत सारे पिक्चर खींचा था, यहाँ पे चेक कर लीजिए। जो डिटेलिंग है ना वो मोटो के फोन में मुझे काफी अच्छा लगा। जो कलर टोन है वहां पे भी स्लाइटली मोटो बेटर परफॉर्मेंस करता है। इवन प्रोटेक्ट मोड में भी मोटोरोला का जो परफॉर्मेंस है वो मुझे बढ़िया लगा है, टॉप नॉच लगा है। बहुत सारे सेल्फी एक साथ मैंने खींचा था, यहाँ पे भी देखिए डिटेलिंग काफी अच्छा है मोटो के फोन में। मोटो उतना ज्यादा ब्यूटी नहीं करता है। प्रोटेक्ट मोड में एज डिडक्शन भी बढ़िया है। बैकग्राउंड में जो स्काई या पेड़ वगैरह है अच्छी तरीके से बैलेंस्ड पिक्चर निकाल के देता है। ऑब्वियसली दोस्तों दोनों में से अगर मुझसे पूछोगे किसका कैमरा बेस्ट है, मैं तो कहूंगा मोटो का कैमरा सबसे अच्छा है, रेडमी से कहीं गुना बेटर है। दोनों ही फोन के रियर कैमरा से मैंने फुल एचडी थर्टी एफपीएस करके वीडियो रिकॉर्डिंग किया था। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना किसका वीडियो सैंपल आप लोगों को बेटर लग रहा है। इवन स्टेबिलाईजेशन भी यहाँ से ही आप लोगों को पता लग जाएगा। सेल्फी कैमरा से भी मैंने वीडियो निकाला था, यहाँ से भी आप लोगों को आइडिया लग जाएगा किसका सेल्फी कैमरा का वीडियो बेस्ट है। अब चलो बात करते हैं दोनों फोन में से कौन सा फोन बेस्ट है, कौन सा फोन खरीदना चाहिए। देखिए साफ साफ बता देता हूं, अगर आपको अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए और 5G के साथ जाना चाहते हो तो रेडमी के पास देखिए, लेकिन आपको मोटो का ब्रांडिंग चाहिए, एक क्लीन यूजर एक्सपीरियंस चाहिए, साथ ही में कैमरा अच्छा हो तो आप लोग मोटो के पास देखिए। परफॉर्मेंस के लिए रेडमी, कैमरा, यूआई, ब्रांडिंग ये सब कुछ के लिए मोटो। अभी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओ कि दोनों फोन में से कौन सा फोन आप लोग परचेस करना चाहते हो। यहाँ पे सब कुछ क्लियर करके बताया हूं। अभी भी मन में कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में बताओ, मैं हर एक डाउट क्लियर करने का कोशिश करूंगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।